एज एन astrologer मैं बोल रहा हूँ, मेरे पास अगर कोई आ जाए कि पंडित जी I am done, मेरा कुछ भी अच्छा नहीं होने वाला है, मैं बोलता हूँ यार ये आपका कुंडली है ना, कभी भी ऐसा मत समझो कि आपका बहुत ख़राब कुंडली है। समय का हिसाब से चलना हम सिखाते हैं, आपको चलना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चलोगे आप जीत जाओगे।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आज आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में बेहद मशहूर astrologer pandit jagannath गुरुजी मौजूद हैं। ये काफ़ी फेमस है सोशल मीडिया पे अपने प्रेडिक्शंस करने के लिए। astrology बहुत लोग करते हैं, मगर इनकी खास बात है प्रेडिक्शंस करना। इन्होंने रेगुलरली रियल लाइफ इवेंट्स के बारे में, फाइनेंसेस के बारे में, पॉलिटिक्स में प्रेडिक्शंस किए हैं जो सच भी हुए हैं। इन्होंने कोविड का प्रेडिक्शन किया, आईपीएल 2020 के विनर्स का प्रेडिक्शन किया, कई इन्होंने स्टेट इलेक्शंस के प्रेडिक्शंस किए और ये बॉडी लैंग्वेज और फेस रीडिंग एक्सपर्ट भी हैं। इनके astrology इंटेलिजेंस को यूज़ करते हुए बहुत सारे लोगों ने अपने फाइनेंसेस में, पॉलिटिक्स में और अलग-अलग एरियाज़ में वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजंस लिए हैं। और आज हम इनसे astrology की इम्पोर्टेंस हेल्थ में, बिजनेस में, करियर में, स्टार्टअप्स में, फाइनेंसेस में कैसे यूज़ किया जाए astrology को ज़रूर सीखेंगे। So please welcome Pandit Jagannath Guruji in between us.
Thank you, thank you, thank you so much.
Short में आप अगर बता सकें तो ये जर्नी कैसे शुरू हुई आपकी, if you can.
Yes, ये मेरा जर्नी मतलब काफ़ी छोटा साल से चालू किया है मैंने, from the age of seventeen years. जब मैं सेवनटीन ईयर्स का था वो समय से मैं चालू किया। सो फैमिली इनहेरिटेंस था, पिताजी भी बड़े एस्ट्रोलॉजर है, दादाजी भी एस्ट्रोलॉजर है। खुद मैं आ, इसमें मतलब आना नहीं चाहता था, लेकिन फॉर्चुनेटली डेस्टिनी ऐसा था कि <laughs> you know इसमें आना पड़ा मुझे। सो सेवनटीन इयर्स जब था मैं astrology पे आ गया और काफ़ी कोर्सेज भी लिया, घर में भी मेरा शिक्षण हुआ और साथ साथ मैं काफ़ी लोगों को मैं मिलता था। सबसे पहले मैं दोस्त लोगों से चालू किया प्रेडिक्शन करना, रीडिंग करना। साथ में काफ़ी लोग आते थे घर में, पिताजी के क्लाइंट्स हो, दादाजी के क्लाइंट्स हो, जब आते थे, जब वो लोग नहीं थे मैं ही खुद कंसल्टेशन वो लोगों का लेता था। सो, मतलब डे बाय डे चेंजेस हुआ, मतलब मैं पूरा आ, अपने आप को परिवर्तन करके पूरा फॉर्मली astrology का astrology का पढ़ाई भी मैंने ख़त्म की और भारतीय विद्या भवन में मेरा शिक्षण भी हुआ।
क्या बात है।
साथ में प्रैक्टिकल एजुकेशन खुद हमारे घर में थे, सो वो इन्फ्लुएंस मेरा ऊपर बहुत असर पड़ा।
घर में ही मिल रही थी।
So I started my journey like that. अभी यहाँ पे हूँ।
<laughs> तो ये जो करियर चूज़ करने में और astrology में कैसे कनेक्शन है कुछ कि अपने एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट्स को देख के या उसके ज़रिए अपने करियर को डिफाइन कर सकते हैं?
<laughs> डेफिनेटली देखिए क्या होता है, एक हॉरोस्कोप में हम बिल्कुल डिफाइन कर सकते हैं कि इस ग्रह गतियाँ के हिसाब से, इस दशा सिस्टम के हिसाब से, इस नक्षत्र राशि का हिसाब से, इस कुंडली के दौरान ये आदमी, ये इंसान इस प्रोफेशन में जाने से इनको बहुत फ़ायदा होगा, या स्प्लिट प्रोफेशंस भी रहेगा, एक एक प्रोफेशन में रहेगा, आगे वो कुछ कर सकता है, ड्यूअल प्रोफेशन भी रह सकता है, डिपेंड्स ऑन द स्पेसिफिक इंसान के हॉरोस्कोप। अभी देखिए सबसे पहले ज़रूरत है यहाँ पे third house, fifth house, eighth house, eleventh house. यहाँ पे ये सब एक इंसान का जातक में हम अगर देखते हैं सो हम इजीली प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि भाई ये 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 प्रोफेशन के लिए he is fit for it.
Okay okay, तो आपके क्या होरोस्कोप में ये नज़र आया था? आपके तो घर में ही सब एस्ट्रोलॉजर हैं, सो क्या तो क्या एग्जैक्ट स्थिति होनी चाहिए स्पेशली आपके करियर में आने के लिए?
बिल्कुल था, बिल्कुल था। <laughs> यस यस यस। ये एक कहानी है, मैं आपको बताता हूँ। जब घर में कोई नहीं था, स्पेशली घर में लोग आते रहते हैं, घर में पिताजी और दादाजी से मिलने के लिए, सजेशंस लेने के लिए आते रहते हैं। सडनली एक दिन क्या हुआ, वो दोनों भी नहीं थे अनफॉर्चुनेटली, कुछ गांव के लिए गए थे। सो मैं था, मैं वही टाइम पे कॉलेज से मैं घर आ रहा था। देन उसके बाद एक लेडी आई मेरे घर में, she is old client, very old client. वो आके मुझे बोले कि बेटा तू क्या कर रहा है, मतलब पढ़ाई करके ठीक है तू काम को जाएगा, इस पवित्र का काम आप कंटिन्यू करना चाहिए क्योंकि ये सबको नहीं आता है, एक फैमिली जनरेशन से आपको मिला है तो इसको आप भी थोड़ा सीरियसली लेना चाहिए, इसको आगे बढ़ाना चाहिए। और उसके बाद मैं बोला ठीक है आंटी कुछ सोच, मैं तो मतलब स्टूडेंट था, ऐसा कुछ प्लान भी नहीं था कि मैं इस फील्ड में आ जाऊं या किसी फील्ड पे जाऊं। Still I was a twelfth grade उतना ही। सो उन्होंने मुझे काफ़ी you know motivation दे दी। उसके बाद उसको थोड़ा ज़रूरत था कि कुछ सजेशन चाहिए। शी आई डोंट नो मेरे अंदर क्या देखी, वो बोल रहे थे कि you know आप कुछ भी बोलो देखेंगे क्या होगा।
मैं बोल दिया उसको कुछ, वो मैं नहीं बताना चाहता हूँ, और वो सच निकला।
<laughs> Okay,
और उसके बाद वापस वो दो तीन महीने के बाद आ गई और मेरा पिताजी को मिली। देन शी टोल्ड, आपका बेटा जो बोला वो वैसा ही हुआ, इसके अंदर कुछ पावर है, इसके अंदर कुछ पावर है, इसके बातों में पावर है, इसका भविष्यवाणी अलग लेवल पे करता है। जो जो था, जो समय दिया था, जो भी मतलब कारण था, जो भी इन्होंने बोला वो सब कुछ सटीक बैठा। उसके बाद मैं सोचा, एक होता है ना motivation अपने आप, अगर कोई हमारा बारे में खुद हमारा पिताजी को बोल रहा है, you know it is kind of praising. और मैं थोड़ा सोच रहा था दो तीन दिन, मैं सोचा कि ये पर्सनली मैं क्यों नहीं लूँ। और देखो सब लोग प्रोफेशनली आते हैं, it is kind of naturally expected. अगर घर में कोई है सेम फील्ड, यू नो, आप भी इस फील्ड में आना, it is naturally expected and accepted. और उसके बाद मैं बहुत सीरियसली लिया इस फील्ड को, और मैं जाके पढ़ाई वढ़ाई करके मैं अलग ही कुछ करने वाला था इस फील्ड में, क्योंकि astrology सब लोग करते हैं, हर जगह पे एस्ट्रोलॉजर्स मिलता है, हर हर प्लेटफॉर्म्स में है अभी लोग, ठीक है। लेकिन मैं कुछ अलग करने के लिए मेरा आ, पहले से ही एक राह था। सो मैं काफ़ी लोगों को प्रेडिक्शन करके वो सच होके आ, ये हुआ। So I mainly focus on the prediction, I mainly focus on the help of the people.
So beautiful. So दोनों में क्या डिफ, क्या ऐसा चीज़ आपको अलग बनाती है जो आपने प्रिडिक्शंस में आपकी एक्सपर्टीज़ है? जैसे आप अभी बता रहे थे कि बिग बॉस का विनर भी आपने प्रिडिक्ट किया था कि एल्विश बनेगा, तो how do you know that, आप कैसे उस प्रिडिक्शन तक पहुंचते हैं?
<laughs> Right, Elvish
If you can explain it will be good for people.
जो भगवान दिया हुआ है दो विद्या, एक मैं वैदिक astrology करता हूँ, दूसरा अगर मुझे आ, सही date of birth, time, place या उनकी डिटेल्स मुझे नहीं मिलती है, based on their face reading मैं देख के मैं बताता हूँ।
अच्छा,
मैं फेस रीडिंग भी करता हूँ। फेस रीडिंग के हिसाब से मैं एलविश यादव को मैं बोला कि ये बंदा हंड्रेड परसेंट जीतेगा, मैं बहुत पहले ही बोला था। <laughs>
अरे वाह। सो ये आ, क्या कुछ प्लेनेटरी पोजीशंस पे भी कुछ लोग बात करते हैं कि सन मून उन पोजीशंस का और फाइनेंशियल मैनेजमेंट का आपस में astrology में मैंने सुना है कि लोग बात करते हैं, तो वो क्या चीज़ है?
सूर्य, चंद्र, बुध, शुक्र, गुरु, राहु, केतु, ये सब ग्रह है, प्लैनेट्स है।
जी।
ये प्लैनेट्स इवॉल्व करता है एक इंसान का कुंडली में। सो, ये ग्रह संचार का हिसाब से हम ये लोगों को बताते हैं।
Okay,
Yes, it is like that. और देखिए सत्ताईस नक्षत्र है, बारह राशि है और सत्ताईस योग है।
इत, इतने योग में बारह दिन के लिए एक एक योग परिवर्तन होता है, डिग्रिया परिवर्तन होता है। इस समय पर हम लोगों को एडवाइस करेंगे, प्रेडिक्शन करेंगे और ऐसा हम डिसीजन भी करते हैं कि फाइनेंशियली हो या इनका एनी वर्क ऑफ लाइफ हो। सो ये आपके लिए सूटेबल दिन है, ये आपके लिए सूटेबल दिन नहीं है। सो हम ऐसा कुल मिला के हम प्रेडिक्शन करते हैं।
ओके, सो यानी कि जो प्लेनेटरी अरेंजमेंट है वो भी इम्पैक्ट करता है आपके प्रेडिक्शंस के अंदर।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
नाइस,
सो YSR जी क्या होता है, जब एक इंसान जन्म लेता है तब से उसका बर्थ स्टार्ट होगा, एक डेट आएगा, वो समय में वो जिसका जनन होगा वो जगह पे उसका जनन होगा, date of birth, time of birth, place of birth, ये समय से उसका हॉरोस्कोप एक्टिवेट होता है। सो देखिए, astrology is what? Astrology is a road map for a person's life. एक अगर आपको मैप मिलता है, अगर आपको ब्लूप्रिंट मिलता है, सो एक निशानी मिलता है कि आप यहाँ इस डायरेक्शन में जाना चाहिए, ठीक है। तब से ये एक्टिवेट होगा, तब से वी कैन सी कि ये बंदा कैसे करेगा। एजुकेशन सबसे पहले, जनन होने के बाद एजुकेशन, और उसके बाद काम, उसके बाद उसका फाइनेंसेस, मैरिज, हेल्थ, ठीक है, ये सब कंटिन्यू होता है।
लवली। सो बहुत से लोगों में कि एक स्केप्टिसिज्म होता है कि astrology और फाइनेंस का क्या रिलेशनशिप है, और ऐसा होता तो फिर सभी उसके हिसाब से कर लेते, सभी सफल हो जाते। So what's your take on that कि आप उस पर कैसे एजुकेट कर सकते हैं जो स्केप्टिसिज्म होता है astrology के अराउंड और उसके कनेक्शंस के अराउंड?
सी YSR जी, अभी क्या होता है, फाइनेंसेस एक इंसान को बहुत ज़रूरी है। वो आता है जब पैसा, दिमाग नहीं चलता है एक एक लोगों को। जब पैसा खूब आता है दिमाग नहीं चलता है, कहाँ कहाँ वो पैसा इस्तेमाल करना है उड़ा देता है। सी astrology भी सिखाता है कि फाइनेंस को कैसे आप हैंडल कर सकते हैं। सो, मेरा पास, मतलब मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ पब्लिकली इस प्लेटफॉर्म में, ठीक है, अगर इजाज़त हो तो मैं बोलता हूँ, एक पॉलिटिकली बैकग्राउंड का आदमी, उसका फैमिली के लोग मेरे पास आए थे, उसका बेटा ये मेरे पास आया था, बहुत पैसा है, पैसा का कोई कमी नहीं है, लेकिन वो पैसा से पैसा बनाना उसको पता नहीं है।
पैसा से पैसा बनाना उसको पता नहीं है। सो, मतलब मैं उसको बोला था ये साल आप मत करना, यहाँ इन्वेस्ट किया वहाँ इन्वेस्ट किया, जो जो कंपनी पे वो इन्वेस्ट किया पूरा लॉस ही हो गया। सो फाइनेंसेस को हैंडल करने के लिए भी हम सलाह देंगे, या कोई एस्ट्रोलॉजर के पास जाइए, अच्छे एस्ट्रोलॉजर के पास जाइए, वो सलाह देंगे ही देंगे। सो फाइनेंसेस आगे आने वाला है या अभी स्टक हुआ है या पहले था फाइनेंसेस जो रोका हुआ है वो पैसा आ रहा है या आने का पैसा नहीं आ रहा है या जाने का, बहुत ही फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए भी हमारे पास उपाय भी है और हम प्रेडिक्ट भी कर सकते हैं कि अगर आपका सप्तमाधिपति स्थान में अगर आपका लग्न में शुक्र है या शनि है या शनि सूर्य का कॉम्बिनेशन है, इसमें बहुत पैसा आने वाला है।
अच्छा जी,
धन आगमन बहुत होता है।
ओके। किसी भी करियर के अंदर ग्रोथ के लिए कौन से प्लेनेट बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल रहते हैं?
बृहस्पति गुरु बहुत इम्पोर्टेंट है सबसे पहले, और दूसरा शनि का आशीर्वाद भी चाहिए, और तीसरा सूर्य का बल भी रहना चाहिए। सो गुरु योग कारक, शनि कर्म कारक, सूर्य आदि कारक, ये कॉम्बिनेशन अगर एक इंसान का कुंडली में रहता है वो भाग्यवान बन जाता
ओके, अच्छा, तो कोई फेमस फिगर जिनकी आपने देखी हो, जिनमें है ये, कुछ आप एग्जांपल दे सकें तो?
है। मुकेश अंबानी जी।
अच्छा,
और इनके हॉरोस्कोप मैं भी मैं एक बार देखा था, गौतम अदानी, लेकिन उनका साढ़े सात ही चालू होने के बाद मैं पहले भी प्रेडिक्ट किया था मेरे सोशल मीडिया में, मैं हर फ्राइडे प्रेडिक्शन करता रहूँगा, एवरी फ्राइडे मैं करता रहूँगा।
एवरी फ्राइडे आप करते हैं, क्या बात है।
सो गौतम अदानी जी को भी मैं बोला था कि ये समय में थोड़ा आपको बहुत केयरफुल रहना है, और क्या हो गया आपको तो पता ही है। सो ये कॉम्बिनेशंस में भी अगर शनि वक्री हो जाता है या साढ़े साती का प्रभाव बहुत रहता है या नेगेटिवली कुछ इम्पैक्ट करता है, सो ये प्रॉब्लम होगा। सो हर साल या हर छः महीने में एक एक बार हम हमारा हॉरोस्कोप को एनालिसिस करना ही चाहिए।
ओके, तो यानी कि ये शनि मदद भी कर रहा है और ख़राब भी कर सकता है, ऐसे?
सब लोग डरते हैं शनि से, लेकिन मैं बोलता हूँ शनि से नहीं डरना है। शनि आपको ज़िंदगी सिखाएगा।
ओके।
जब एक इंसान का कुंडली में शनि प्रवेश होता है या प्रवेश होने वाला है, कुछ अच्छा ही करके जाएगा YSR जी, ऐसा नहीं है कि वो बुरा करेगा। कोई ग्रह बुरा नहीं होता, कोई ग्रह अच्छा भी नहीं होता, डिपेंड्स ऑन द योग।
Depends on the lagna, depends on the tithi, depends on the nakshatra rashi also. So मेरा हिसाब से एज ए प्रोफेशनल astrologer, ठीक है, कोई ग्रह बुरा नहीं होता, कोई ग्रह अच्छा भी नहीं होता है। सब लोग राहु से डरते हैं, सब लोग केतु से डरते हैं, सब लोग शनि से डरते हैं। सो, मतलब वो डर के ही कुछ नहीं करते हैं। सो आउटकम कभी भी हमेशा आप अपने आप आप पॉजिटिव रहो, ये ग्रह आके जाने वाला है। सो, अगर कुछ प्रॉब्लम भी है, सोल्यूशन भी है। ऐसा नहीं है कि आप कुछ मत करना या शनि आ रहा है आपका पूरा साम्राज्य बर्बाद हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। शनि में अच्छे अच्छे लोग पैदा हुआ है, शनि में अच्छे अच्छे लोग बहुत पैसा कमाया है। सो, एक डिटेली हॉरोस्कोप रीडिंग सब लोग लेना चाहिए।
राइट। सो क्यों, क्या लगता है आपको क्यों ये डर क्यों है लोगों में?
डर, लोग ही डराते, उनके बातों में डरा देते हैं, ये होगा वो होगा, मेरा शनि में ऐसा हुआ था, मेरा शनि में मेरा पैसा बर्बाद हो गया, मेरा शनि में मेरा तबीयत खराब हो गया।
<laughs>
ये मतलब बोल बोल के एक इन्फ्लुएंस हो जाता है ना। कभी भी क्या होता है, अच्छा चीज़ ज़्यादा मतलब घूमता नहीं है, बुरे चीज़ ही हर जगह पे घूमता है। सो यही है।
राइट, तो ये काफ़ी लोगों में कन्फ्यूजन रहता है कि मैं आम जनता में कि उन मेरी मम्मी भी कई बार बात करती हैं तो मैं तो बहुत ज़्यादा एजुकेशन लिया नहीं इसमें, but many time she says that कि शनि मतलब अभी बुरा वक्त आ जाएगा, मगर कहते हैं कि जाते जाते कुछ अच्छा करके जाता है, ये सब मिथ रहते हैं।
अरे बहुत कंफ्यूजन है भैया सर जी। <laughs> करेक्ट करेक्ट। जब कोई दश दशा प्रवेश करता है, जब कोई दशा छोड़ता है, आपको अच्छा करके जाएगा, फायदा करके जाएगा, वो किसी रूप से भी हो सकता है।
तो जैसे अभी आपने बताया कि एक मिथ लोगों में रहता है, और क्या मिथ हैं जो थोड़े आप अगर एजुकेट कर सकें लोगों को, जो astrology को लेकर के लोगों में मिथ होते हैं, कुछ उनको अजम्पशंस होती हैं, if you can clear them, two और three if you can clear. जैसे एक तो अभी ये देखी हमने,
हाँ, मिथ्स ऐसा है कि मतलब सब लोग ऐसा बोलते हैं, आप मतलब ये दिन में आप सुबह उठ के मंदिर जाके अब दूसरा काम चालू करो, ये गलत है। मैं बोलता हूँ काम पे ही भगवान को देखो। मैं ऐसा मेरे लोगों को मैं बोलता हूँ, ऐसा नहीं है कि कोई भगवान नहीं बुलाता है कि आप मंदिर आके मेरा दर्शन ले लो और उसके बाद ही आपका काम चालू करो, उसका आपका दिन चालू करो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोई भगवान नहीं बोलता है। मैं बोलता हूँ आप आपका काम पे ही भगवान को देख लो, आपका कर्म करो, अपने आप भगवान फल देगा। ठीक है। और ये देखिए क्या होता है YSR जी, काफ़ी लोगों को रॉन्ग इन्फ्लुएंस है। मैं बहुत प्रैक्टिकल astrology पे डिपेंड करता हूँ। ऐसा नहीं है कि बहुत आप दिन में अमावस्या पूर्णिमा ये मंदिर जाओ, वो मंदिर जाओ, ये सेवा करो, वो सेवा करो। देखो हर जगह पे दान धर्म तो चलता ही है, दान धर्म करना अच्छा चीज़ है, भगवान का दर्शन लेना भी अच्छा चीज़ है, लोगों को आप अच्छा सिखाना भी अच्छा चीज़ है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो मिथ्स रखे आपके अंदर, ठीक है। सो इसको अच्छे से पॉजिटिवली इस्तेमाल करिए।
राइट। सो क्या प्रैक्टिकल टिप्स आप दे सकते हैं लोगों को अपने फाइनेंशियल डिसीजंस और करियर डिसीजंस अपने अगर चार्ट को देख के करने हो, सो क्या प्रैक्टिकल टिप्स आप उन्हें दे सकते हैं, how they can align?
Practical tips तो वेरी सिंपल है, वो लोग कुबेर मंत्र जाप करना है।
ओके,
फाइनेंशियल ये मंत्र जाप करने से आपका कोई फाइनेंशियल बढ़ेगा नहीं, लेकिन थोड़ा स्टेबिलिटी आ सकता है, थोड़ा आपका मन में दिमाग में थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी बिल्ड होगा।
ओके,
सब लोग बोलेंगे कि मैं ऐसा मतलब ये करूँगा, जाप करूँगा, हंड्रेड एंड एट टाइम्स करूँगा, ये सब सब लोगों को नहीं होता है, बहुत रेयर लोगों को होता है। अगर किसी का हॉरोस्कोप में सूर्य कमज़ोर है, शनि कमज़ोर है, शुक्र भी कमज़ोर है, ये लोगों को अलग-अलग रेमेडीज हम सजेस्ट करते हैं लोगों को। सो, ये अभी देखिए, हर लोगों को फाइनेंशियली स्टेबल रहना बहुत ज़रूरी है, राइट। अगर मान लीजिए अगर कोई काम कर रहा है, उसको अगर तीस चालीस हज़ार रुपये का सैलरी है, वो एम करेगा कि मुझे गाड़ी लेना है, वो गाड़ी लेगा, उस वहाँ तक उसका सस्टेनेबिलिटी मेंटेन होता है। उसके बाद वो घर लेने के लिए एम करेगा, उसके बाद वो ईएमआई भरेगा। फाइनेंशियल मैनेजमेंट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपका हॉरोस्कोप को देख के आप आगे बढ़ना सीखो। हॉरोस्कोप में अगर कोई प्रॉब्लम भी है उसको आप पहले ठीक करवाओ,
राइट.
ठीक है। क्योंकि अभी क्या होता है, फाइनेंशियल रिस्क तो हमेशा लाइफ लॉन्ग तक रहता ही है, आपको अच्छे तरह से पता है, बिकॉज फाइनेंशियल प्रॉब्लम तो मतलब प्रॉब्लम से ज़्यादा सब लोगों को ज़रूरत है, प्लस फाइनेंशियली बर्डन तो दिन दिन होता ही है, ठीक है। अगर छोटे बच्चे लोगों को परिवार के लोग पैसा देते हैं, मिडिल एज लोगों को लोग काम के लिए जाते हैं, उसके बाद कोई बिजनेस करते हैं या कोई फॉरेन चले जाते हैं, ठीक है, ये कोई भी लोग खुशी नहीं रहता है। पैसा आता है, पैसा को आप कई सही से इस्तेमाल करोगे तो आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपको पता रहता, नहीं तो आप कोई एडवाइस लेना चाहिए।
मेरे पास ऐसा लोग भी आते हैं कि ईएमआई हो गया, बर्डन हो गया, पंडित जी मैं प्रॉपर्टी सेल कर दूंगा, वही पैसा मैं वहाँ पे ये कर दूंगा। मैं बोलूँगा कि भाई नहीं, ऐसा अगर करोगे आप हमेशा ऐसा ही करते रहोगे। सो उसको क्लोजली बहुत केयरफुली हैंडल करना सीखना चाहिए।
लवली। सो स्टार्टअप पे अगर किसी को शुरू करना है तो किन चीज़ों को वो astrology में ध्यान रख सकते हैं? What advice you will give them?
So startup चालू करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है आप खुद कर रहे हो या कोई पार्टनरशिप के साथ कर रहे हो, क्योंकि YSR जी काफ़ी लोग अभी पार्टनरशिप में कर देते हैं, बाद में ये लोगों के बीच में ही डिफरेंसेस आ जाता है, तो फिर क्या होगा आप ही बताइए। हंड्रेड परसेंट ये प्रॉब्लम होगा ही, मैक्सिमम पार्टनरशिप में हो ही जाती है आजकल।
मैक्सिमम पार्टनरशिप में हो ही जाती है।
सो, मैं सबसे पहले उनके हॉरोस्कोप देखने से पहले उनके पार्टनर्स के हॉरोस्कोप में देखता हूँ। <laughs> उसके बाद मैं कुल मिला के मैं पूरा देखूंगा, अगर सही है मैं बोलूँगा गो अहेड, नहीं तो छोड़ दो, ठीक है, नहीं तो आप अकेला करो। अकेला करने का ताकत है बिल्कुल करिए, नो प्रॉब्लम। सो काफ़ी लोग आते रहते हैं, मैं देखता रहता हूँ। और शनि, सूर्य, गुरु, बुध, ये चार ग्रह बहुत इम्पोर्टेंट है एक स्टार्टअप चालू करने के लिए, एक इंसान का हॉरोस्कोप। अगर इसमें अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। सो, अगर पार्टनरशिप में कर रहा है उसका भी हॉरोस्कोप हम देखते हैं, कौन सा बिजनेस कर रहा है वो नाम का वाइब्रेशन भी हम देखते हैं, कौन सा दिन में वो प्रारंभ कर रहा है, कौन सा समय में, वो सब हम डिटेल्स देंगे।
हाँ, गॉट it.
इसमें बहुत तरह होता है, ऐसा नहीं है कि कोई स्टार्टअप किया मतलब कोई भी लोग इतना इजीली करते नहीं है, मार खाने के बाद हमारे पास आते हैं।
ओके <laughs>
सो, इसको पहले शुरुआत से ही बहुत अच्छे तरह से, because timing is very important.
right.
हमारे पास फिल्म रिलीज़ होने के लिए भी डेट पूछते हैं, कोई नया काम चालू करने के लिए डेट पूछते हैं, कोई अग्रीमेंट साइन करने के लिए भी डेट पूछते हैं। बहुत चीज़ें होता है क्योंकि
हाँ, लोग, कुछ लोग तो बहुत डिटेल में रहते हैं। यस,
बहुत डिटेल में रहता है। देखिए यहाँ पे जो लोग बिलीव करते हैं, जो उनको फ़ायदा हो रहा है ना, वो कभी भी नहीं छोड़ता है।
राइट,
बिकॉज यहाँ पे एक एक चीज़ भी, सिंगल सिंगल चीज़ भी बहुत इम्पोर्टेंट है YSR जी, बहुत इम्पोर्टेंट है। इससे आपका समय बताएगा। अभी देखिए, जब मैं जब इलेक्शन का काम करता रहता हूँ, प्रेडिक्शंस वगैरह करता हूँ, बहुत लोग आते रहते हैं, उनका रेमेडीज़ भी मैं करता हूँ, और राजनीतिक लोग काफ़ी लोग हैं, सो, जब ये नॉमिनेशन फाइल करेंगे, ये भी समय मैं बताऊंगा, ये भी टाइम मैं बताऊंगा। जब <laughs> जब ये लोग जीत जाएंगे उसके बाद प्रमाण वचन लेने के लिए कोई मिनिस्टर्स और साथ में सीएम, ठीक है, प्रमाण वचन का डेट भी हम बताते हैं।
क्या बात है।
बहुत चीज़ें होता है। ये एक डेट आपको नाश भी कर सकता है आगे, या एक डेट से आप बहुत आगे बढ़ सकते हो।
सो ट्रू। सो जो बिलीव करते हैं उन्हें ही इम्पैक्ट आता है। जैसे सपोज कोई बिलीव नहीं करता है, वो इन पॉइंट्स का ध्यान नहीं रखता है, तो उससे कुछ इम्पैक्ट आता है उन पे?
बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने। जो बिलीव करता है उसका मतलब मैं कुछ नहीं बताता हूँ, वो बिलीव कर रहा है ठीक है। जो नॉन बिलीवर्स है उसको भी मैं ऐसा डिमोटिवेट नहीं करता हूँ कि आप ये है, क्योंकि अपने मतलब हर लोगों का एक एक इच्छा होता है।
<laughs>
सो ऐसा ही हम बात करते थे एक दिन, एक सवाल ऐसा ही लास्ट टाइम जब अरविंद <laughs> अरविंद का podcast में भी यही पूछा था, अभी आप भी पूछ रहे हैं। देखिए नॉन बिलीवर्स के लिए है ना, मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है। और उसके बाद समय का खेल है ये सब, समय ठीक करेगा, ठीक है, उसमें आप या हम या कोई भी बोलने का ज़रूरत नहीं है। समय का खेल है, समय जब बर्बाद करेगा या समय जब अच्छा करेगा, समय का खेल है। समय का खेल का हिसाब से सब परिवर्तन भी होगा, सब दुर्घटन भी होगा, ठीक है। जब एक इंसान इस चीज़ों में बिलीव नहीं करता है, उसको एक टाइम आएगा जिसमें कोई भी एक रूप से उसको मदद चाहिए। हर तरीके से वो फेल होता जा रहा है, हर तरीके से उसका ज़िंदगी बर्बाद हो रहा है, हर तरीके से उसका मतलब लोग भी उसको नाश कर रहा है। ही इज़ डाउन, मतलब इससे नीचे यार आप तो जाओगे नहीं, ठीक है। ये हाल में अगर उसको कोई हेल्प मिलता है, ठीक है, हाँ, यहाँ से भी मिलता है।
तो यहाँ से मिलता है।
कोई आ, क्या होता है, भगवान किसी रूप से भी हेल्प मदद पहुँचा देता है। कोई आदमी के रूप से हो, कोई स्त्री के रूप से हो, कोई फाइनेंशियल के रूप से हो, कोई astrology के रूप से हो, कोई स्पिरिचुअल गुरु के रूप से हो। जब कोई भी नहीं रहता है, जब आपको कुछ हो रहा है ना चीज़ें, वो समय में पता चलेगा इसका महत्व क्या है।
राइट, लवली। तो हमने काफ़ी बातें की फाइनेंस और स्टार्टअप्स को लेकर के। So now I want to ask about, क्या हेल्थ के भी कुछ इंडिकेटर्स होते हैं जो चार्ट्स में हमें पहले से पता लग जाए तो हम उस पर ध्यान रख सकें?
डेफिनेटली एक इंसान को सबसे पहले ज़रूरत है, मैं ऐसा मानता हूँ कि अगर हेल्थ है सब कुछ है।
Health is there, everything is there. ठीक है, हेल्थ आजकल काफ़ी लोगों को अपसेट हो रहा है। जहाँ तक मेरा रीडिंग है YSR जी, पिछले दो साल से काफ़ी लोगों का हेल्थ बिगड़ जा रहा है। आपको भी पता है कोविड था, ये वो सिनेरियो भी हमने काफ़ी नेगेटिवली देखा। ठीक है, ये जो इम्पैक्ट हुआ था लोगों को का मेंटली भी करेक्ट, बहुत बहुत।
सिर्फ फिजिकली नहीं, इनफैक्ट मेंटल डिप्रेशन और ये भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो इस इसके बारे में astrology से क्या रिलेशन है?
इसके बारे में क्या होता है, एक निशाना हम कर सकते हैं कि हेल्थ प्रॉब्लम आने वाला है,
अच्छा, मास लेवल पे।
ठीक है, आने वाला है मास लेवल पे। ये समय में आपको बहुत ज़रूरी है आपका हेल्थ की रक्षा आप करें।
ओके,
ठीक है, अभी काफ़ी फिजिकल हेल्थ से ज़्यादा आजकल लोगों को mental health काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है।
सो ट्रू।
जैसे कि ज़्यादा लोग डिप्रेशन में चला गया है, ओवर थिंकिंग हो रहा है, स्ट्रेस, एंग्जाइटी बढ़ना, ये बहुत ज़्यादा है YSR जी।
बर्नआउट बहुत ज़्यादा है।
मैं सुबह से रात लोगों को देखता हूँ ना, छोटे छोटे बच्चे, मतलब अठारह साल उन्नीस साल, ये मतलब ये लोगों को क्या हो गया पता नहीं, बहुत डिप्रेस्ड सा, मतलब प्रॉब्लम्स भी रहता ही है। अगर प्रॉब्लम्स रहते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करना चाहिए किसी तरीके से भी, ठीक है। लेकिन डिप्रेस्ड होना, ये नहीं नहीं मेरा हालत बिगड़ गया है, मैं इससे ऊपर नहीं आ पाऊँगा, उससे बाहर नहीं आ पाऊँगा, ऐसा फील नहीं होना चाहिए। रोते हैं मेरे पास लोग आके, ठीक है। सो ये डायरेक्टली कनेक्ट करता है उनका केतु ग्रह, रवि ग्रह, चंद्र ग्रह। अगर ये कॉम्बिनेशंस इनके हॉरोस्कोप में नीच स्थान में है, सो काफ़ी माइंड को इफेक्ट करता है, हेल्थ को भी आगे इफेक्ट करेगा अगर राहु भी इनके साथ खराब कर रहा है तो। Like major conditions like heart attack हो सकता है, या कोई डिसीज़ आ सकता है, या कोई expected problems like any major accidents हो गया, या कोई uh, हम्म, कुछ साइड इफेक्ट्स लगा, ये कुछ भी हो होता रहता। सो हम पहले भी बता सकते हैं, या अभी फ़िलहाल प्रॉब्लम चल रहा है उससे बाहर आने के लिए भी एस्ट्रोलॉजिकली जो रेमेडीज सजेस्ट होता है वो भी हम देंगे।
Suppose I was listening to somebody, I think मेरी फीड में आए थे, तो that I think he was an astrologer, तो he said that कि uh, अभी बुरा समय चल रहा है और 2027 तक शायद और भी ज़्यादा बुरा समय आएगा, नेचुरल डिजास्टर्स होंगे या इस तरीके की चीज़ें होंगी। तो ये जो जनरल प्रिडिक्शन है, तो इंडिविजुअल का तो होरोस्कोप हो गया या फेस हो गया, तो ये ओवरऑल की वॉर होंगे, ये जो प्रिडिक्शंस होते हैं ये किस बेसिस पे होते हैं?
ये हमारा देश का हॉरोस्कोप से हो, कंट्री का भी हॉरोस्कोप होता है, बिल्कुल कंट्री का भी हॉरोस्कोप होता है, नेबरिंग कंट्रीज का भी हॉरोस्कोप होता है।
अच्छा, कंट्री का भी होता है। ओके,
मेरे पास है, सब डिटेल्स है। मैं इसी बेसिस पे अर्थक्वेक का किया था, वर्ल्ड वॉर का किया था, रशिया यूक्रेन वॉर का किया था, और साथ में अभी यूएस का इकोनॉमिक डाउनफॉल भी मैं किया था। इसी बेसिस पर मैं प्रेडिक्शन किया था कि ये ये समय ऐसा होगा।
तो जो ओवरऑल जो ओवरऑल जो मास लेवल के आप प्रेडिक्शन करते हैं तो उसमें भी यही ग्रह काम आते हैं या उसका अलग कॉन्सेप्ट है?
इन the mass correct, mass level पे मैं भविष्यवाणी किया था। बिल्कुल नहीं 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 नहीं, इसके देखो एक इंडिविजुअल हॉरोस्कोप अलग है, मतलब आपका और हमारा हॉरोस्कोप अलग है, पूरे यहाँ पे जो लोग हैं इनका हॉरोस्कोप अलग है, ठीक है। जो मतलब एक कंट्री के हॉरोस्कोप, एक देश के हॉरोस्कोप, एक देश की जनता की मतलब भविष्यवाणी अगर हम करते हैं या कुछ प्रॉब्लम होने वाला है या कोई फ़ायदा होने वाला है, ठीक है, ये हम इस प्रोसेस पे देखते हैं कि कोई ट्रांजैक्शन हो रहा है या कोई रेट्रोगेट हो रहा है, या अभी क्या होता है समर विंटर रेनी सीज़न, इसके ऊपर भी हम ध्यान दे के हम करते हैं, और हर तिथियाँ उस पर भी हम देखते हैं, लग्न के हिसाब से भी हम देखते हैं, अगर अमावस्या पूर्णिमा का हिसाब से भी हम कुंडलियाँ देखते हैं, कुछ फ़ायदा होगा हमारा देश के लिए या नुकसान होगा, या देश के लोगों को कुछ हेल्थ का प्रॉब्लम आ रहा है। मैं ऐसा ही करके मैं एक प्रेडिक्शन किया था, आने वाला दो ढाई साल इंडिया के लिए और एशियन कंट्रीज़ पे बहुत तगड़ा बीमारी आने वाला है, कोविड नाइन्टीन।
कोविड का आपने प्रिडिक्ट किया था पहले से,
पहले ही मैं प्रेडिक्ट किया था ऐसा ही आने वाला है। एक दो साल का पहले ही जब कोविड आया था उसके पहले ही मैं प्रेडिक्ट किया था आने वाला दो ढाई साल बहुत नाश होने वाला है।
तो अब कैसा है आने, अब यहाँ से अगर देखें तो?
अभी अभी मेरा हिसाब से कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, छोटा मोटा बीमारी आ सकता है, लेकिन हमारा देश में, हमारा मिट्टी में, हमारा आयुर्वेदा, ये साइंस है, वी आर वेरी स्ट्रांग. ऐसा कोई बीमारी अपने आप उद्भव होने का हमारा हिंदुस्तान में नहीं है। इट इज़ प्रूवन, चाइना में ही ये खुद के लोग प्रयोग करके ये स्प्रेड करके आजू बाजू देश लोगों को स्प्रेड किया है, पूरा विश्व को ये लोग ख़राब कर दिया। ठीक है, सो मेरे हिसाब से आगे ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। कुछ वर्ल्ड वॉर का स्थिति मैं देख रहा हूँ, कुछ होगा ऐसा आगे। अर्थक्वेक का भी मैं देख रहा हूँ, थोड़ा डिस्ट्रक्शंस होने वाला है, बहुत बारिश आने वाला है, नेचुरल कलामिटीज़ यहाँ पे काफ़ी आ रहे हैं, इंडिया लेवल पे मुझे दिख रहा है।
तो नेचुरल डिजास्टर्स होंगे इंडिया में, इंडिया लेवल पे।
साथ में थोड़ा अर्थक्वेक का चांसेस भी है। मैं पहले बहुत रिसेंटली मैं कहा था, आपको भी शायद पता है, ये उत्तर प्रदेश के पास भी मैं बोला था कि ये जगह पे अर्थक्वेक हंड्रेड परसेंट होगा। जो जो मैं बोला था ये है, सब जगह पे अर्थक्वेक हुआ।
तो इन स्टेट्स का जो अब आप निकालते हैं, अर्थक्वेक का निकालते हैं, तो वो भी होरोस्कोप से ही होता है
हॉरोस्कोप से होता है। देखिए क्या होता है, जो मैं देखता हूँ ना, मैं हर महीने में एक एक बार हमारे देश का हॉरोस्कोप या कुछ नेचुरल इवेंट्स के हॉरोस्कोप या उनके टाइमिंग के आधार पर, उनके लग्न का आधार पर मैं देखता रहता हूँ। आई will be watching क्या क्या हो सकता है, क्या क्या नहीं। सो, इस आधार पर मुझे ऐसा लगा कि कुछ होने वाला है, सो मैं भविष्यवाणी करता हूँ। काफ़ी मेरा फॉलोअर्स है जो रेगुलरली देखते रहते हैं, जो रेगुलरली उसको उसके ऊपर एक ट्रैक रखते हैं। पंडित जी जो आपने बोला वो सही हो गया, सही हुआ।
कि सही हुआ कि नहीं हुआ? <laughs> सो अभी क्या एक्यूरेसी रेट चलती है आपकी? What is your accuracy rate prediction में?
I don't know, लोग लोग बोलते रहते हैं, मतलब अगर मैं एक दस दिन का पहले ही बोलता हूँ, एक महीने के बाद बोलते पंडित जी आपने जो बोला वो सटीक था, सही हो गया।
सो जनरली कितना परसेंट एक्यूरेसी आप रख पाते हैं?
मैं तो हंड्रेड परसेंट मैं नहीं कहूँगा क्योंकि मैं अपने आप मेरे बारे में मैं नहीं बोलना चाहिए। सो, लोग बोल रहे हैं तो मैं मेरा काम करता हूँ।
अच्छा, यानी कि लोग हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी बोलते हैं।
<laughs> मैं मेरा काम बिल्कुल बहुत आ, मतलब ऑनेस्टली मैं करता हूँ।
<laughs>
ठीक है, मुझे मेरा लोग इम्पोर्टेंट है, मेरा क्लाइंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। वो मतलब काफ़ी दिन वेट करके मेरे पास कंसल्टेशन लेते हैं। You know it should be fruitful for them. ऐसा नहीं है कि कुछ भी बोले या कुछ भी कहे, ऐसा नहीं है, क्योंकि उनका हॉरोस्कोप मैं सुबह देखता हूँ, शाम को मैं कंसल्टेशन करता हूँ, ऐसा मैं करता हूँ। अगर मैं ऐसा बड़े बड़े इवेंट्स का प्रेडिक्शन मैं कर रहा हूँ, वन वीक टाइम लूँगा, पूरा प्रेडिक्शन करके I will tell.
Beautiful. सो जो ये मेंटल वेलनेस की हमने बात की कि इसकी स्थिति काफ़ी कोरोना के बाद तो बहुत ज़्यादा बिगड़ गई है, राइट? और इवन ये podcast भी हमने उसी एस्पेक्ट में चालू किया कि लोगों में और अवेयरनेस बने। सो इसका कैसा फ्यूचर आप देखते हैं? फ़िलहाल तो स्थिति बहुत ख़राब है भारत के अंदर, सो इवन वर्ल्ड वाइड भी ख़राब है। तो आपने कभी इस पे कोई प्रेडिक्शन निकाली है mental health को लेकर के कि आने वाला समय कैसा होगा इस पे?
देखिए ये it is a lifestyle.
ठीक है। हाँ, मैं ऐसा भी मानता हूँ कि सब लोगों का ज़िंदगी एक ही जैसा नहीं रहता है। थोड़ा लोगों को काफ़ी परेशानियाँ रहता है, जिस कारण से लोग काफ़ी मतलब हर तरीके से भी अगर कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं है, हेल्प नहीं है, कोई प्रॉब्लम चल रहा है, तो ऑब्वियसली दे थिंक मोर, थोड़ा बहुत मन में चिंता लेते हैं, डिप्रेशन रहता है सब। और थोड़ा लोग क्या होता है, अगर कुछ प्रॉब्लम भी चल रहा है ना, उसको उससे बाहर आने के लिए meditation करते हैं, थोड़ा बहुत प्रैक्टिसेस करते हैं, उपाय वगैरह करते हैं, मंदिर जाते हैं, रिलीजियस पूजा होम हवन सब करते हैं। और थोड़ा लोग काफ़ी स्ट्रांग भी होता है, ठीक है। सो तरह तरह लोगों को मैं देखता रहता हूँ। सो मेरा एक सजेशन सब लोगों को रहेगा कि ठीक है, एज एन astrologer मैं बोल रहा हूँ, मेरा पास अगर कोई आ जाए कि पंडित जी I am done, मेरा कुछ भी अच्छा नहीं होने वाला है, मेरा समय से समय बहुत बुरा ही चल रहा है, ख़राब ही चल रहा है, मुझे कुछ भी ये नहीं हो रहा है, मेरा मतलब दिमाग ख़राब हो रखा है और मेरा इतना मैं डिप्रेशन में हूँ, मैं बोलता हूँ यार ये आपका कुंडली है ना, कभी भी ऐसा मत समझो कि आपका बहुत ख़राब कुंडली है। YSR जी मैं बहुत प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, मेरे पास एक कुंडली आया था, इतना ख़राब था उसका जन्म से एक तीस साल को लेकर तीस साल के बाद उसका हॉरोस्कोप में ऐसा परिवर्तन आ गया कि सर रॉकेट जैसा, आज वो करोड़ोपति है। ठीक, क्या बोलते हैं उसको, सी मैं वही तो बोल रहा हूँ, मैं पहले ही बोल दिया आपको, कोई हॉरोस्कोप अच्छा भी नहीं होता है, कोई हॉरोस्कोप बुरा भी नहीं होता है। समय का हिसाब से चलना हम सिखाते हैं, आपको चलना बहुत ज़रूरी है। अगर आप चलोगे आप जीत जाओगे, अगर उसका हिसाब से आप नहीं चलोगे तो प्रॉब्लम होगा। mental health भी ऐसा ही है, ठीक है, थोड़ा कोप अप करना सीखना है, उससे बाहर आने के लिए कोशिश करना है। एक ही दिन में कुछ नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ, थोड़ा पेशेंस चाहिए। अगर कुछ भी आपका ज़िंदगी में परिवर्तन करने का आ, मतलब आप एक डिसीजन लेते हैं, एक दो दिन में होगा ही नहीं। आपको भी पता है, आप इतने लोगों को आप आ, वचन करते हुए, इतने लोगों को प्रवचन करते हैं, इतना लोग आपसे प्रभावित है, ठीक है, एक दो लोग एक दो दिन में तो होने वाला है। Minimum to minimum twenty one days तो चाहिए एक हर चीज़ पे, मतलब इससे बाहर आने के लिए। देते हैं हम भी सजेशन देते हैं, meditation करो, योगा करो, थोड़ा बाहर घूमो, थोड़ा इधर जाओ, इस फेसिंग पे आप थोड़ा ज़्यादा फोकस करो। वास्तु का हिसाब से भी मैं देखता हूँ, पहले मैं उनसे पूछ लेता हूँ यार आप क्या करते क्या हो सुबह से रात, आपका क्या काम है, किस कारण से आपको मेंटली डिस्टर्ब, क्या रिलेशनशिप का प्रॉब्लम है, कुछ एजुकेशन का प्रॉब्लम है, काम का प्रॉब्लम है, फाइनेंस का प्रॉब्लम है, हेल्थ का प्रॉब्लम है, ठीक है। आपको मैं और एक बात बताऊं, आप हंसोगे, सब कुछ है लेकिन डिप्रेशन में रहते हैं। <laughs> सब कुछ है, भगवान दिया हुआ सब कुछ है, लेकिन मन में इतना परेशानियां चलता रहता है। पंडित जी मैं कुछ नहीं हूँ, है मैं क्या करूँ इसको लेकर, सब कुछ है मेरे पास लेकिन कुछ भी नहीं है, ऐसा मुझे लग रहा है। इसको क्या बोला, सी ऐसा मेंटल डिस्टर्बेंस काफ़ी लोगों को मैं देखता रहता हूँ। सो इसको हैंडल करना, अगर इसको हैंडल करोगे आप कुछ भी कर सकते हो। फिजिकल हेल्थ को आप ठीक करोगे। मैं जब भी मेरा लोगों को ये बोलता हूँ, आप यार आप कैसे दिखते हो, कैसा हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। अंदर से आप कितना हेल्थी हो, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मेरे हिसाब से वो बहुत ज़रूरी है। अंदर का हेल्थ को आप ठीक करो, बाहर आप कुछ भी देखो मतलब वही फ़र्क नहीं पड़ता है।
सो, एक रिलेशनशिप की जैसे आपने बात की, तो relationships के क्या इंडिकेटर्स हैं, किन चीज़ों का एक हेल्दी रिलेशनशिप के लिए क्या इंडिकेटर्स होते हैं astrology में?
है एक हेल्थी रिलेशन के लिए अकॉर्डिंग टू मी बहुत कुछ देखना पड़ता है।
ओके।
पार्टनर का दोनों का भी हॉरोस्कोप देखना है, कंपैटिबिलिटी करना है, हम जैसे मैचिंग करते हैं, डायरेक्ट हम स्कोरिंग के ऊपर हम डिसीजन नहीं कर सकते हैं, या मैचिंग अच्छा आ रहा है भी हम डिसीजन नहीं कर सकते। उन दोनों का भी दशा सिस्टम हम देखना है, ग्रहों का संचालन हम देखना है, साथ में वर्ण, व्यासा, तारा, योनि, मैत्री, गण, नाड़ी, बकुट, ये सब कुछ हम कुल मिला के हम प्रिडिक्शन करना है कि ये सक्सेसफुल मैरिजेस रहेगा या नहीं रहेगा, या मैरिज तक भी ये रिलेशनशिप आगे पहुंचता है या बिगड़ जाता है, या शादी के बाद थोड़ा साल ठीक रहेगा, उसके बाद <laughs> वो कुछ प्रॉब्लम होगा, वो भी हम इंडिकेट करते हैं।
ओके, सो जैसे कई रिश्ते ऐसे भी होते हैं कि जो कुंडलियाँ मिलाते हैं अच्छी होती हैं लेकिन फिर भी आगे जा कर के टूट जाते हैं, तो वो क्या चेंज होता रहता है समय के साथ?
समय के साथ सब कुछ चेंज होता है। लेकिन वह सर जी, और एक मैं उदाहरण दूंगा, हम तो सुबह से रात देखते रहते हैं, हमारा तो कुछ काम है ही नहीं, <laughs> यही यही हम करते रहते हैं।
<laughs>
देखिए, मैं मैं भी एक इंसान हूँ, ठीक है, मुझे भी बहुत बुरा लगता है जब एक पार्टनर्स का बीच में कुछ भी सही नहीं चल रहा है, ठीक है। सो क्योंकि एक इंसान को बहुत ज़रूरी है कि फैमिली लाइफ जितना ज़रूरत है उसका काम, उतना ही ज़रूरत है उसका पारिवारिक पारिवारिक जीवन। सो अगर हंड्रेड परसेंट सही मैचिंग है, डाइवर्स केस में है। अगर कुछ भी मैचिंग नहीं है ज़िंदगी में, वो लोग काफ़ी अच्छा कर रहा है, ये मैं देखा हूँ, ठीक है। सो मैं आपको वही बोल रहा था कि मैचिंग करने से स्कोरिंग अच्छा आ रहा है, भैया ठीक है हम शादी कर लेते हैं, चलो परिवार से बात करेंगे। सो पंडित जी ने बोला है नहीं, आप सिर्फ स्कोरिंग के आधार पर आप शादी करोगे बर्बाद हो जाओगे।
ओके।
बहुत कुछ देखना पड़ता है।
सो इसलिए सो ये सब देखना बहुत ज़रूरी है। जैसा आपने प्रश्न पूछा इसके लिए सो मैं ये बताना चाहता हूँ कि शादी एक ही बार होता है, ठीक है, सोच समझ के आगे बढ़ो। क्या होता है अभी जब कोई रिलेशनशिप के लिए आ, कोई लव मैरिज करना चाहते हैं, वो लोग तो हॉरोस्कोप देख के तो प्यार नहीं करेंगे, प्यार करेंगे शादी के लिए हॉरोस्कोप देखेंगे, राइट।
नहीं।
सो ये समय में बहुत उनका मन में चलता रहेगा कि परिवार वाले लोग मानेंगे या नहीं मानेंगे, मनाने के लिए क्या करना है, साथ में मैचिंग होगा या नहीं होगा तो क्या करें।
<laughs>
मैं जैसे पहले ही बोला, ये लोग तो मतलब कुंडलियाँ देख के तो प्यार नहीं किया, प्यार किया है, आगे बढ़ने के लिए मैचिंग भी करना पड़ता है।
राइट।
ऐसा सिनेरियोस पे भी हम हेल्प करते हैं। वर्स्ट इन वर्स्ट केसेस में आजकल देख रहा हूँ अरेंज मैरिज में बहुत बिगड़ जा रहा है, होता है होता है। सो जैसे मैं बोला, समय का हिसाब से सब होता रहता है, समय का खेल है, समय ठीक करेगा।
तो अभी पॉलिटिकल सिनारियो कैसा है भारत के अंदर आने वाले टाइम के अंदर, अगर बिल्कुल स्पेसिफिकली अगर मैं पूछ लूँ आपसे, सो मोदी को कौन रिप्लेस लगता है कि फ्यूचर में करेगा और कब तक रहने वाले हैं Modi?
Modi is my favourite politician. अगर मैं ऐसा बोल दूँ ना, सब लोग समझे कि, कि पंडित जी को सूटकेस मिला है,
<laughs>
ठीक है। मैं ना बीजेपी वाला हूँ, ना कांग्रेस वाला हूँ, ना आम आदमी का। ज्योतिषी कभी भी किसी पक्ष को लेकर बात नहीं करना चाहिए। बोलते हैं, काफ़ी लोग बोलते हैं पंडित जी थोड़ा हमको थोड़ा सपोर्ट करो, कुछ करो, तो मतलब ऐसा नहीं होगा। जो भविष्यवाणी है जिसको फेवरेबल लगता है उनको ही करना चाहिए। बहुत पहले I think Arvind के शो में, अरविंद अरोरा जी के शो में मैं बोला था बीजेपी वालों को ये साल बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा वेरी रिसेंटली कर्नाटक इलेक्शन में क्या हुआ, बीजेपी लॉस्ट इलेक्शन, कांग्रेस ने आ गया। मैं बोला था कांग्रेस आ, आ, कांग्रेस ने सत्ता बनाना जा रहा है, और साथ में आने वाला इलेक्शन में भी ये लोग उतना ठीक नहीं करेंगे अकॉर्डिंग टू मी। और ख़ुद मोदी जी का चार्ट भी उतना पॉजिटिव नहीं लग रहा है 2023 में, लेकिन 24 फरवरी तक उनका समय उतना पॉजिटिव मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि मंगल वक्री है। ये स्थिति पे क्या होगा, मोदी जी को काफ़ी केयरफुल रहना होता है।
किन एस्पेक्ट में केयरफुल रहना होता है, कोई पर्टिकुलर एस्पेक्ट होता है?
पर्टिकुलर एस्पेक्ट में क्या होता है, इनको समय ख़राब रहने से, समय ख़राब नहीं या समय बहुत अच्छा नहीं, मतलब मिश्र फल देंगे, ठीक है। ये समय में उनका सिक्योरिटी सिस्टम को ज़्यादा बढ़ाना है, उनका तबीयत का बारे में देख लेना चाहिए और इनके पार्टी के लोगों का फेवर में मोदी जी रहना चाहिए और है भी। सो अकॉर्डिंग टू मी ये समय पर मोदी जी टिल 2024 फरवरी तक बहुत ही केयरफुल रहना चाहिए। मोदी जी नेक्स्ट बिल्कुल आ रहा है, 24 के इलेक्शन में मोदी जी फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे, देयर इज़ नो डाउट, लेकिन फरवरी तक उनका समय उतना ठीक नहीं है।
What about Rahul Gandhi?
Rahul Gandhi ji का प्रेडिक्शन मैं किया था, उनका हॉरोस्कोप बढ़ रहा है, उनका हॉरोस्कोप स्ट्रांग होते जा रहा है। जैसे मैं भविष्यवाणी किया था, अभी देखिए मैं रिसेंटली एमपी डिस्क्वालिफिकेशन हुआ था कोर्ट का माध्यम से और उसके बाद फिर से हो गया। मैं बोला था ये फिर से आने वाला है, इससे राहुल गांधी को कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, वो वैसा ही हो गया, वैसा ही हो गया। और साथ में राहुल गांधी का हॉरोस्कोप में जैसा मैं देख रहा हूँ सीट बहुत ज़्यादा आने वाला है इस बार 24 इलेक्शन में, लेकिन निर्णय बहुत अच्छा लेना है, तैयारी के साथ आगे बढ़ना चाहिए। अभी जैसे कि 4 राज्यों का इलेक्शन आ रहा है, सो इसमें राहुल गांधी का नाम काफ़ी बढ़ेगा। इनके हॉरोस्कोप स्ट्रांग होते जा रहा है, हॉरोस्कोप आगे बहुत पॉजिटिवली बढ़ रहा है। सो इस कॉम्बिनेशन के दौरान राहुल गांधी को फ़ायदा 100% होगा, एक बड़ा नेता के रूप से आएंगे।
लवली. एंड एक सवाल और पूछा था मैंने, कौन लगता है कि मोदी जी के बाद कौन रिप्लेस करेगा?
75 इयर्स ऑफ एज के बाद बीजेपी में कोई नहीं रहना चाहिए, शायद आप लोगों को पता है। इस समय में मोदी तीसरा बार तो बनेंगे, मोदी के बाद राजनाथ सिंह वो एज बार हो जाएंगे, अमित शाह जी को एज है, नितिन गडकरी को भी ऑलमोस्ट ऑल एज कवर हो जाएगा। सो इन सब में जो मुझे जो लग रहा है मोदी को आज, आज तक मैं पर्सनली बताता हूँ, रिप्लेसमेंट ही कोई नहीं है मेरा हिसाब से। अगर ऐसा सिचुएशन आएगा उसको रिप्लेस कर सकता है योगी आदित्यनाथ।
लवली। और uh, जो ये अभी अमेरिका में चल रहा है तो जो बिडेन कंटिन्यू रहेगा या उसका भी प्रेडिक्शन आपने किया है?
नहीं, जाएगा, मैं किया था, नहीं वो घर जाएगा। मुझे जो लग रहा है अ, अमेरिका में काफ़ी परिवर्तन होने वाला है और इस पर मैं प्रेडिक्शन भी कर रहा हूँ बहुत शॉर्टली। मुझे भी नहीं लगता है कि ट्रंप फिर से आएंगे, क्योंकि समय उसको 2025 तक ख़राब है।
मुझे नहीं लगता है कि वो आएगा। शायद मुझे लग रहा है कमला हैरिस थोड़ा मेन फ्रंट में आएगी, साथ में कोई Republican instead of Donald Trump कोई और होगा। इस पर मैं एनालिसिस चल रहा है, सो देखते हैं, वेरी शॉर्टली मैं प्रेडिक्शन करूँगा।
कोई एक प्रेडिक्शन जो अभी आपने बना के रखी है, अगर हमारे podcast के माध्यम से आप करना चाहते हो तो।
ओके, पूछिए।
बताएं फिर, छत्तीसगढ़ इलेक्शन में क्या प्रेडिक्शन है आपका?
मेरे हिसाब से कांग्रेस आने वाला है,
कांग्रेस आएगा वहाँ पे,
हंड्रेड परसेंट कांग्रेस आने वाला है।
तो वहाँ किसका हॉरोस्कोप स्ट्रॉन्ग चल रहा है?
अभी जो प्रेजेंट मुख्यमंत्री है उनका ही हॉरोस्कोप मुझे स्ट्रांग लग रहा है। मुझे ऐसा नहीं लगता है कि बीजेपी वहाँ अच्छा परफॉर्म करेगा। अगर करेगा भी आ, सरकार होगा कांग्रेस का।
अच्छा, lovely. So now we will move to the rapid fire.
Oh, rapid fire, okay okay.
<laughs> Ready for the rapid fire? चलिए जी। According to astrology, it's science या फिर आर्ट?
Astrology एक साइंस है, आर्ट नहीं है।
astrology के बारे में एक कॉमन मिसअंडरस्टैंडिंग लोगों को क्या है?
मैं ऐसा डायरेक्टली बोलता हूँ कि astrology सही है, astrologer गलत हो सकता है।
चलिए, how to incorporate astrology into daily decision making?
हर एक इंसान का फ़र्ज़ है कि डिसीजन सही हो। astrology का माध्यम से आपको कोई गलत तो नहीं होगा, ठीक है, लेकिन decision making through astrology is also a great choice मेरे हिसाब से।
Okay, one astrological tip for career growth.
Astrology का माध्यम से आपको बिल्कुल मदद मिलेगा। किस रूप से वो डिपेंड करता है आप किस रूप से आप एक astrologer को पूछ रहे हो, बट डिसीजन मेकिंग या करियर ग्रोथ के लिए सर्टेन योगास है, सर्टेन कॉम्बिनेशंस है जिसमें अगर अपन काम करते हैं हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा।
Good. Startup शुरू करने का सबसे शुभ समय?
शुभ समय डिपेंड्स ऑन their horoscope, क्योंकि सब लोग बोलते हैं कि हम आषाढ़ मास में कुछ भी प्रारंभ नहीं करना चाहिए, सावन में करना है, मार्गशीर में करना है या दूसरा दूसरा समय में करना है। लेकिन मैं ऐसा बोलता हूँ कि कोई मास या कोई समय सब लोगों को एक ही समय सूट नहीं करता है, डिपेंड्स ऑन their ग्रह गतियाँ हम सजेस्ट करते हैं।
आईपीएल के प्रेडिक्शन स्किल है या फिर इंट्यूशन पे होते हैं?
नहीं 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 नहीं, इसमें गलत अफवाह है कि लोग मतलब ऐसा सोचते हैं कि ये एक फ्लूक में बोल देते हैं या कुछ इंट्यूशन है या पहले से ही इनको मैसेज मिला है, ये सब गलत है। क्योंकि जब हम आईपीएल का प्रेडिक्शन करते हैं, जब बैटिंग किसका हो रहा है, बॉलिंग किसका हो रहा है, उसका भी हम प्रेडिक्शन करते हैं। और साथ में team to team, team owner to owner, ये भी हम देखते हैं वाई एस आर जी। सो लोगों को मतलब मतलब हर लोग नहीं, थोड़ा पागल लोग रहते हैं, करने के लिए कोई काम नहीं है, ये लोग कुछ कुछ कमेंट्स सब डाल देते हैं, उससे मुझे कुछ लेना देना है नहीं, मुझे नहीं, सब लोगों को गालियाँ देते ही है।
अच्छा जी। <laughs>
सो आईपीएल का प्रेडिक्शन कभी भी क्या होता है, सब लोग सब कुछ हम देख के ही करना पड़ता है। एक कैप्टन का देखना है, उसका समय देखना है। आपको तो पता ही है, अभी जस्ट हम बात किया था, विराट कोहली कैप्टनशिप से नीचे गिरेगा मैं बोला था, रोहित शर्मा को कैप्टन मिलेगा, विराट कोहली का ये साल और आने वाला नेक्स्ट ईयर भी बहुत अच्छा रहेगा मैं बोला था। अभी देखिए विराट कोहली बहुत अच्छा खेल रहा है, राइट। सो ये होता रहता है कॉम्बिनेशंस। सो इसको लेकर ही मैं बोला था किसी का हर उसको बुरा नहीं होता है, अच्छा नहीं होता है।
Okay, so upcoming political star कौन लगता है?
हाँ, पॉलिटिकली ब्राइट फ्यूचर में एक दो लोगों का नाम मैं नहीं ले सकता हूँ, काफ़ी लोग हैं जिसमें वो वो भी मेरे क्लाइंट्स है। और हाँ, डी के शिव कुमार अभी प्रेजेंट कर्नाटका का डेप्यूटी सीएम है, और उसके बाद सचिन पायलट, इनका फ्यूचर भी बहुत ब्राइट है। और साथ में राघव चड्ढा, राघव चड्ढा वंडरफुल पर्सन, इनका भी हॉरोस्कोप बहुत अच्छा है।
लव लाइफ डेस्टिनी है या choice?
Love life is a destiny,
Mental wellness के लिए योगा या meditation?
दोनों करना चाहिए, लेकिन सबसे ज़रूरत है meditation करना।
Meditation का best time according to you?
ब्रह्म मुहूर्त में।
ब्रह्म मुहूर्त के अंदर, मॉर्निंग।
केस
ट्रेवलिंग को आप एस्ट्रोलॉजिकली प्लान करते हैं स्पॉन्टेनियसली?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं टाइम देख के मैं फ़्लाइट टिकट भी उसी हिसाब से मैं बुक करता हूँ।
अच्छा जी। <laughs> सबसे कठिन प्रेडिक्शन आपका अब तक का?
<laughs> ऐसा भी मैं करता रहता हूँ कि भगवान करे मेरा प्रेडिक्शन सही ना हो, एक एक बार होता है, बिकॉज कठिन प्रेडिक्शन जो आपने मेंशन किया, मेरा दिमाग में वही आ गया कि you know when I predicted कि ये कोविड कोविड का नाम तो भी पता नहीं था, ये कुछ ऐसा समय आने वाला है next two two and half years बहुत लोग मरेंगे, बहुत लोगों को हेल्थ अपसेट होगा, ये कुछ अलग रूप दिखा रहा है, ठीक है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ भी है, ठीक है, ठीक है, ये, ये नहीं होना चाहिए था लेकिन हो गया है।
आपका go to mantra for positivity, अपने आप को पॉजिटिव रखने के लिए क्या करते हैं?
मैं शिव जी का भक्त हूँ, सो जो भी है आज मैं शिव पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय मैं जाप करता हूँ।
ओके, गुड। क्या astrology डेथ प्रेडिक्ट कर सकते हैं?
कर सकता है लेकिन मैं किसी को नहीं करता हूँ।
Lovely. Fastest growing country in next five years according to your predictions?
India, And next is Dubai, hundred percent.
Beautiful, lovely. Thank you so much Jagannath ji आने के लिए, ऑडियंस को गाइड करने के लिए।
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.